अमेंद्र बाहुबली यानी मैं, राजमाता शिवगामी देवी को साक्षी मानकर ये शपथ लेता हूँ कि मुझे अगर प्राण भी त्यागने पड़े तो संकोच नहीं करूँगा। Yes, hello everyone, Hitesh here. Today we gonna talk about your most awaited movie called Baahubali. इस दमदार movie को जितना कोशिश हो सकेगा उतना दमदार बनाने की कोशिश करूँगा, क्योंकि इस कहानी में है सच्चाई, दर्द और प्यार, जो कि पिछले पांच सालों से हमने हमारे दिल में महसूस की है। मार्केट में आते लीक्स को देखकर मुझे ये पता चला कि बाहुबली का थर्ड पार्ट आने वाला है, तो क्यों ना उसके आने से पहले इसके पुराने दो पार्ट्स का रिवीजन हो जाए। So now without wasting time चलिए आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ, जिसकी शुरुआत में हम एक औरत को भागता देख पाते हैं जिसकी गोद में एक छोटा सा बच्चा होता है। वो अपनी जान बचाकर कुछ सैनिकों से भाग रही होती है। वहीं हम व्यूअर्स ये भी देख पाते हैं कि उसकी पीठ में ऑलरेडी एक तीर घुसा होता है। कुछ ही देर में वो सैनिक उसका पीछा करते करते उसके सामने आ खड़े होते हैं, मगर वो औरत अपनी सैन्य कला से उन दोनों को वहीं पर धाराशाही कर देती है, जिसके बाद वो अगेन वहां से निकलने की कोशिश करती है, मगर पानी की धारा इतनी तेज होने की वजह से वहीं पर उसका पैर स्लिप हो जाता है और वो नदी के बहाव में बहते हुए वहां से नीचे पहुंच जाती है। वो नहीं चाहती थी कि इस बच्चे को कुछ भी हो, इसलिए वो खुद की जान गंवा देती है और उस बच्चे को अपने एक हाथ से पानी के ऊपर ही रखकर खड़ी हो जाती है। उस नदी में मौजूद एक लकड़ी के टुकड़े के सहारे रात भर वो औरत उस बच्चे को जिंदा रखती है। वहीं पर हमें सीन दिखाया जाता है नेक्स्ट मॉर्निंग का, जहां पर उसी गांव के कुछ लोग बच्चे को पानी से ऊपर उठा वहां पर देख आते हैं। एक शख्स भाग कर जाता है और उस बच्चे को अपनी गोद में उठा लेता है। तभी हम देख पाते हैं कि उस औरत ने ऊपर आसमान में पहाड़ की ओर अपनी उंगली पॉइंट आउट कर रखी होती है। सांगा नाम की औरत कहती है कि लगता है भगवान ने इस बच्चे को खुद मेरी झोली में भेज दिया है, आज से ये मेरा बेटा है। और फिर इसका नामकरण करती है शिवा। धीरे धीरे समय आगे बढ़ता जाता है, मगर शिवा को तो उस पहाड़ पर जाना था जहां से वो इस गांव में आया था, क्योंकि गांव के लोगों ने हमेशा से उसे कहा था कि ये तेरी असली मां नहीं, तू तो ऊपर आसमान से गिरा था, उस पहाड़ से नीचे आया था। इसीलिए शिवा हर बार कोशिश करता है उस पहाड़ पर चढ़ने की। इसका नाम था जल पर्वत, मगर कई कोशिशों के बावजूद भी शिवा एक लॉन्ग जंपिंग पॉइंट पर आकर हर बार गिर जाया करता था। वेल उसकी ये सारी बातें उसकी माँ सांगा को पसंद नहीं आती, इसलिए वो उसके इलाज के लिए गांव के योगी बाबा से उसके लिए प्रार्थना करती है। तो योगी बाबा बताते हैं कि शिवलिंग पर जल चढ़ाओ, उससे खुद शिव भगवान खुश होंगे और तेरे बेटे को सद्बुद्धि देंगे। मगर अपनी माँ को यूं बार बार पानी लाते हुए शिवलिंग के ऊपर डालते हुए शिवा से ये बात सहन नहीं होती है और वो वहां पर एक बड़ा सा लोहे का सरिया लेकर उसी शिवलिंग के अंदर जोरदार प्रहार करता है। गांव के लोग देखकर हैरान हो जाते हैं कि आखिर ये कर क्या रहा है, और तभी तीन चार प्रहार के बाद तो वो शिवलिंग उस चट्टान से अलग हो जाता है, जिसके बाद शिवा उस शिवलिंग को उठाकर अपने कंधे पर एक झरने तक आगे बढ़ जाता है और गिरते शुद्ध पानी के नीचे उस शिवलिंग को स्थापित कर देता है और कहता है कि माँ, शिवलिंग के ऊपर जल चढ़ाना था ना, अब रोज अपने शिवा को जल चढ़ाओ। और उसके बाद खुशी से उसी शिवलिंग के सामने तांडव करने लगता है। मीनवाइल उसी जल पर्वत से एक मास्क आकर ज़मीन पर गिरता है। जब शिवा की नज़र उस पर जाती है तो वो उसे अपने साथ ले जाता है। कई दिन हो जाने के बावजूद भी शिवा घर पर नहीं आता। इस वजह से उसके मॉम और साथ ही योगी बाबा भी परेशान होते हैं कि आखिर शिवा घर कब आएगा। वो तो बस रात दिन उस मास्क को देखता रहता है। न जाने उसे पाकर उसे क्या हो चुका है। वही हम शिवा को देख पाते हैं जो कि उस मास्क को रेत पर रखकर उसके आसपास अपनी उंगलियों से कलाकृतियाँ करना स्टार्ट कर देता है और देखते ही देखते उस मास्क के नीचे एक सुंदर लड़की का चेहरा उभर कर आता है। और अब शिवा को समझ में आता है कि अगर मास्क ऊपर से गिरा है, अगर ये लड़की का है तो वह लड़की भी ज़रूर ऊपर ही होगी। और अपनी फैंटेसी को कंप्लीट करने के लिए शिवा अगेन उसी जल पर्वत पर चढ़ जाता है और जो कलाकृति उसने बनाई थी, उसकी इमेजिनेशन उसे अपनी ओर खींचने लगती है। और फाइनली शिवा एक लॉन्ग जंप मारकर हमेशा से जिस पॉइंट से गिर जाया करता था, फाइनली जाकर उसे कैच कर लेता है। लेकिन जल पर्वत जितना छोटा दिखता था उतना था नहीं, उसकी ऊंचाई आसमानों तक थी, इसलिए वो कई दिनों तक उस पर चढ़ता ही जाता है। और फिर आता है इस movie का एक one of the best scene जहाँ पर 2012 में एवेंजर्स के अंदर हॉकाई की तरह अपना शिवा धनुष से एक बाण चलाता है और ऊपर खड़े पेड़ पर अपने तीर को घुसाकर अपनी फाइनल डेस्टिनेशन को पा लेता है। ऊपर पहुँचते के साथ ही शिवा देख पाता है कि जिसकी कलाकृति उसने बनाई थी, उसका नाम था अवंतिका और वो कुछ सैनिकों से डरकर भाग रही होती है। शिवा उसकी मदद करने के लिए उसके पीछे पीछे जाता है, लेकिन तभी वो देख पाता है कि अवंतिका ने तो अकेले ही उन सभी सैनिकों को पीट पाट कर वहीं पर धो दिया होता है। तो शिवा सोचता है कि आखिर इतनी दिलेर और इतनी तेज लड़की जो कि अकेले ही इतने सारे सैनिकों को धूल चटा सकती है, आखिर ये है कौन? तो वो उसका पीछा करना स्टार्ट कर देता है, जहाँ पर अवंतिका अपने खेमे में पहुँचती है। यहाँ पर इनका लीडर जिसका नाम था जय वर्मा, अपने सभी साथियों को कहता है कि हमें जितना जल्द हो सके देवसेना को भल्लाल देव के कब्जे से छुड़ाना होगा। जहाँ पर अवंतिका कहती है कि इस काम को मैं अंजाम दूँगी, आप मुझ पर विश्वास कर सकते हैं। हालाँकि जय वर्मा उस पर विश्वास तो नहीं करना चाहता था, लेकिन उसकी दिलेरी और उसकी तेज़ी को देखकर ये काम वो उसे सौंप देता है। साथ ही अवंतिका ये भी कहती है कि क्यों ना हम कटप्पा से मदद मांगे, वो इस काम में हमारी मदद कर सकते हैं। लेकिन जयवर्मा कहता है कि कटप्पा ऐसा नहीं कर सकता, उसने कभी अपने वचनों को नहीं तोड़ा और अपनी वफादारी हमेशा से अपने राजा के लिए दिखाई है। जहाँ पर इससे रिलेटेड हम एक सीन देख पाते हैं। यहाँ कहानी का मेन विलन यानी कि भल्लाल देव एक बहुत ही बड़े सांड के साथ दो दो हाथ कर रहा होता है। वो सांड दिखने में काफ़ी बड़ा और काफ़ी ज़्यादा शक्तिशाली था, मगर भल्लाल देव भी किसी से कम नहीं था। उसके अंदर भी मानो जैसे कि दस हाथियों की ताकत थी और वो अपने पूरे बल का प्रयोग करके उस सांड को वहीं पर धाराशाही कर देता है और पूरे गाँव के सामने अपने जीत के परचम लहरा रहा होता है। लेकिन उसी मोमेंट पर सांड की आँख खुल जाती है और वो फिर से उस पर अटैक करने वाला होता है, लेकिन तभी बीच में आ जाता है कटप्पा और उस सांड को वहीं पर जान से मार डालता है। ये देख भल्लाल देव उसकी वफादारी पर खुश होता है और कहता है कि मांगो, क्या मांगते हो? कटप्पा तुमने कई सालों से हमारे राज घराने के अंदर अपनी सेवाएँ दी है और हर बार तुमने हमारा विश्वास जीता है। रिप्लाई में कटप्पा कहता है, मैं बस आपसे यही मांगना चाहता हूँ कि भल्लाल देव देव सेना को छोड़ दिया जाए। ये सुन भल्लाल देव क्रोध की ज्वाला में जलता उसे कहता है कि अगर उसे आज़ाद करना है तो उसे जान से मार दो।
ये सुन कटप्पा की आँखें नीचे हो जाती है। जहाँ हम कहानी में आगे देव सेना को भी देख पाते हैं, जो कि इस वक्त बेड़ियों में बंधी होती है और सूखी लकड़ियों की एक सेज सजा रही होती है, जहाँ बल्लाल देव उससे कहता है कि तुम्हारी ज़िंदगी यूँ ही बीतेगी और जिसका तुम इंतज़ार बरसों से कर रही हो वो कभी नहीं आएगा। और इतना कहने के साथ ही वो वहाँ से निकल जाता है। फिर हमें एक रात का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर कटप्पा देवसेना के सामने आता है और कहता है, महारानी जी, आप क्यों यहाँ पर इतनी जिल्लत की ज़िंदगी जी रही हैं? मैं चाहूँ तो आपको अब भी अपनी तलवार से इन बेड़ियों का नाश करके अपने साथ लेकर जा सकता हूँ। आप मुझे बस एक बार बोलकर तो देखिए। जहाँ गुस्से में देवसेना उसकी ओर देखती है और कहती है, इन लकड़ियों की झुलसती आग में मैं भल्लाल देव को जलता देखना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि वो इतना चिल्लाए इतना चिल्लाए कि इस पूरे महल की हर दीवार दहल जाए। उसकी मौत पर ही मेरा इंतकाम खत्म होगा। मेन वाइल हम अवंतिका को देख पाते हैं, जो कि अपनी एक साथी के साथ अपने खेमे से निकलकर देवसेना के पास पहुँचने की कोशिश करती है। मगर चुपके से शिवा उसका ध्यान बटाते हुए उसके हाथ पर एक टैटू बना देता है। ऐसा शिवा ने दूसरी बार किया था। इस बार तो अवंतिका को गुस्सा आ जाता है वह ठान लेती है कि वो अपने काम से पहले तो शिवा को पकड़ेगी जो बार बार आकर उसके हाथों पर यूँ ही टैटू बना जाता है। और फाइनली काफ़ी दिनों की कोशिश के बाद अवंतिका शिवा को ढूंढ ही लेती है, जहाँ पर शिवा उससे अपने प्यार का इजहार करता है और कहता है कि मैं नीचे गाँव से तुम्हारे पास उस जल पर्वत पर चढ़कर आया हूँ। मगर अवंतिका को उसकी बात पर विश्वास नहीं होता और वो कहती है कि वो नीचे का गाँव यहाँ से करीब हज़ार किलोमीटर दूर है, वहाँ से कोई यहाँ तक आ ही नहीं सकता। लाख कोशिशों के बावजूद भी अवंतिका उसकी कोई बात नहीं मानती और उसके ऊपर वार पर वार करते जाती है, लेकिन चालाक शिवा उसके सारे वारों से बच जाता है। कभी उसे बाहों में लेता है तो कभी लिटाता है, कभी उसके कपड़े चेंज करता है तो कभी आँखों में काजल लगाता है और देखते ही देखते एक सैनिक जैसी दिखने वाली अवंतिका को एक सुंदर प्यारी लड़की में बदल देता है और कांच में उसे उसकी परछाई दिखाता है और बताता है कि देखो तुम कितनी सुंदर दिखती हो। अवंतिका की ज़िंदगी में आज तक उसे ऐसा कभी एहसास किसी ने नहीं दिलाया था। उसने अपनी ज़िंदगी में बस सिर्फ़ जंग लड़ी थी, मगर पहली बार उसे एक सुंदर लड़की होने का एहसास होता है और इसी के चलते ये दोनों फिजिकली अटैच हो जाते हैं, जिसके बाद अगले दिन शिवा की आँख खुलने से पहले ही अवंतिका अपने काम की ओर निकल जाती है, मगर रास्ते में भल्लाल देव के सैनिक उसे पकड़ लेते हैं और उसे खूब पीटते हैं। अवंतिका ज़ोर से चिल्लाती है और तभी वहाँ पर शिवा पहुँच जाता है और एक एक करके सभी को धूल चढ़ा देता है। लेकिन देखते ही देखते सैनिकों की तादाद वहाँ पर ज़्यादा पहुँच जाती है। उन सभी से बचने के लिए शिवा पास ही की एक पेड़ की छाल का सहारा लेता है और उन सैनिकों से अपने आप और अवंतिका की जान बचाकर वहाँ से भाग जाता है। मीनवाइल हम माहिष्मती साम्राज्य को देख पाते हैं, जहाँ पर इस वक्त भल्लाल देव की सोने से एक काफ़ी बड़ी मूर्ति बनाई जा रही होती है और आज था उसका फाइनल डे, जहाँ पर उस मूर्ति का उद्घाटन पूरे गाँव के लोगों के सामने होने वाला था। लेकिन वो मूर्ति इतनी भारी थी कि उसको सीधा खड़ा करने के लिए गाँव के सारे लोग अपनी पूरी ताकत लगा देते हैं और साथ ही इसे मनोरंजक बनाने के लिए यहाँ पर काफ़ी सारी क्लासिकल डांसर्स भी आती हैं और ढेर सारे पंडित भल्लाल देव के शुभ अवसर पर भगवान से प्रार्थना कर रहे होते हैं। लेकिन तभी गलती से एक इंसान से वो रस्सी छूट जाती है और वो बड़ी भारी मूर्ति वापस ज़मीन पर गिरने वाली होती है, लेकिन तभी वहाँ पर शिवा पहुँच जाता है और अपनी पूरी ताकत के साथ उस रस्सी को खींचना स्टार्ट करता है। एक ज़ोर की हवा चलती है और तभी उसके मुँह से उसका मांस कट जाता है तो उसे देखकर हर कोई वहाँ पर चलाने लगता है। बाहुबली बाहुबली बाहुबली! ये देखकर वहाँ के सभी लोगों में जोश आ जाता है और हर कोई एक ही सुर में बस बाहुबली बोलने लगता है। हालाँकि वहाँ पर सोने की प्रतिमा तो भल्लाल देव की लग चुकी थी, मगर माहिष्मती के साम्राज्य में उन लोगों के दिलों में जिसकी मूर्ति क्रिएट हुई थी वो था बाहुबली। सीन शिफ्ट होता है रात में, जहाँ पर भल्लाल देव अपने सभी सैनिकों को अपने सामने बुलाकर पूछता है कि आखिर सुबह मैदान में बाहुबली किसने बोलना स्टार्ट करा। मगर सैनिक कहते हैं कि नहीं, हमें इसके बारे में कुछ नहीं पता। उन सभी सैनिकों में शिवा भी शामिल था, क्योंकि उसे अवंतिका से प्यार हो चुका था और अवंतिका की जब उन सैनिकों ने पिटाई करी तो उसके टांग में जख्म लग गया और अब जो काम अवंतिका को दिया गया था उसे खुद करने के लिए शिवा ने माहिष्मती साम्राज्य में आकर भल्लाल देव को ही चुनौती दी डाली, जहाँ पर उसके सारे सैनिक उसे पकड़ने में लग जाते हैं और तभी शिवा अपनी चालाकी और तेज़ी के साथ में देवसेना को वहाँ से छुड़ाकर घोड़े पर बैठकर वहाँ से भागने लगता है। भल्लाल देव अपने खास सैनिक कटप्पा को बोलता है कि जाकर उसे रोको और देवसेना को वापस मेरे पास लेकर आओ। इसीलिए कटप्पा भी उसे मारने के लिए आगे भागता है। जहाँ एक तरफ़ तो शिवा उन सभी सैनिकों से बचकर भाग रहा होता है, वहीं पर भल्लाल देव का छोटा भाई भी उसका पीछा कर रहा होता है। आगे से कुछ सैनिक आकर उसका रास्ता रोक लेते हैं और तब शिवा अपनी तलवार से उन सभी का सामना करना स्टार्ट करता है, जहाँ पर कटप्पा उसे अपनी आँखों से देख रहा होता है। लेकिन उस वक्त बारिश आ रही थी और कीचड़ से उसका पूरा मुँह सना हुआ था। तभी भल्लाल देव का छोटा भाई वहाँ पर आकर पहुँचता है और उसे मारने ही लगता है, लेकिन तभी शिवा उसकी गर्दन उड़ा देता है। ये देख कटप्पा को गुस्सा आता है और वो उसे जान से मारने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन तभी बरसात का पानी जब शिवा के मुँह पर गिरता है तो उसकी पूरी मिट्टी शक्ल से उतर जाती है और तब कटप्पा उसे देखकर कहता है, बाहुबली! और उसके सामने नतमस्तक हो जाता है और वहाँ मौजूद हर सैनिक शिवा को देखकर घुटने टेक देता है और उसके नाम के जयकारे लगाने लगता है। जहाँ पर नेक्स्ट डे मॉर्निंग में शिवा को बचाने के लिए जय वर्मा की टीम भी पहुँच चुकी होती है और साथ ही जल पर्वत को पार करके शिवा की माँ सांगा अपनी पूरी टीम के साथ भी पहुँच चुकी होती है। तो आखिर शिवा कहता है कि आप लोग मेरे सामने झुके क्यों? उसके पीछे का रीजन क्या है? मुझे सब कुछ सच सच बताओ। तो कटप्पा बोलना स्टार्ट करता है, आज से कई साल पहले तुम्हारे दादाजी महेंद्र बाहुबली को दो बेटे हुए, अमेंद्र बाहुबली और बिजाल देव। लेकिन एक जंग में बाहुबली मारे गए और साथ ही तुम्हारी माँ भी तुम्हें जन्म देते के साथ ही मर गई। लेकिन तभी तुम्हारी चाची ने तुम्हें संभाला, जिसका नाम था शिवगामी। और इस वक्त पूरे माहिष्मती के अंदर सिर्फ़ शिवगामी का ही राज था, क्योंकि उसका वचन ही उसका शासन था। उसने खुद के बेटे भल्लाल देव के साथ साथ तुम्हारी भी परवरिश करी। दोनों को ही सेम कलाएँ सिखाई गई, दोनों को ही सेम विद्याएँ दी गई। जहाँ एक तरफ़ तो तुम्हारे पिता बाहुबली काफ़ी तेज और चालाक थे, वहीं दूसरी ओर भल्लाल देव काफ़ी ज़्यादा ताकतवर था। और अब शिवगामी को चुनना था कि आखिर इस माहिष्मती का असली सिंहासन कौन संभालेगा। लेकिन तभी उन्हीं के राज्य का एक गद्दार जाकर कालकेय को ये सारी इंफॉर्मेशन दे देता है कि कुछ ही टाइम के अंदर यहाँ पर माहिष्मती का राज्याभिषेक होगा और इस राज्य पर कब्जा करना आसान होगा, लेकिन इसे मारने के लिए बाहुबली और भल्लाल देव पहुँचते हैं। हालाँकि यहाँ पर भल्लाल देव उसे जान से मारने की कोशिश करता है और रस्सी को छोड़ देता है, मगर बाहुबली का गुडलक अच्छा था कि वो रस्सी आकर एक चट्टान में अटक जाती है और वो उस गद्दार से सारी इंफॉर्मेशन निकलवा लेते हैं, जहाँ पर इन सभी को पता चलता है कि अब इनका सामना काल के से होने वाला है, जिसके पास काफ़ी बड़ी टीम है और वो जंग लड़कर माहिष्मती को अपना बनाने के लिए यहाँ पर आने वाला है। तो शिवगामी कहती है कि यही असली परीक्षा होगी इन दोनों की, जो भी कालकेय को मारकर इस जंग को खत्म करेगा वही होगा महेशमती सिंहासन का असली वारिस। जिसके बाद अगले दिन इस जंग की शुरुआत एक भैंस की बलि को देकर होती है, मगर बाहुबली इस बात से खफा था और वो कहता है कि अगर बलि देनी है तो किसी मासूम जानवर की क्यों दे, इसके लिए तो मेरा उमड़ता रक्त ही काफ़ी है। वेल, इस जंग के शुरू होने से पहले शिवगामी और साथ ही कालकेय के बीच में एक स्मॉल कन्वर्सेशन होती है, जहाँ पर शिवगामी उसे और उसकी टीम को यहाँ से चले जाने के बारे में कहती है। मगर कालकेय कहता है कि जब मैं और मेरे लोग तुम्हारे दोनों बेटों को जान से मार देंगे तो मैं आकर तुझे अपनी दुल्हन बनाऊँगा और तेरे मेरे संयोग से जो बेटा पैदा होगा उसे इस माहिष्मती का राजा बना देना। ये सुन शिवगामी का गुस्सा और भड़क जाता है और वो अपने दोनों बेटों से कहती है कि चाहे इसकी आँखें निकल जाए, चाहे इसके हाथ कट जाए, चाहे इसके पैर कट जाए, चाहे चील कौवे इसकी आंतें खा जाएँ, मगर ये ज़िंदा रहना चाहिए। और इसके बाद शुरू होती है इस कहानी की one of the best fight, जहाँ पर सारे काल के एक मज़बूत और बड़े योद्धा आकर इनके राज्य पर एक जोरदार प्रहार कर देते हैं। मगर इनकी सेना भी कुछ कम नहीं थी, ये भी एक बड़े से लाल कपड़े को तेल में लपेट कर इनके ऊपर फेंकते हैं और जलते आग के गोले उसमें डाल देते हैं, जिससे कि उनके काफ़ी सारे सैनिक वहीं पर धराशायी हो जाते हैं। मगर उनके सैनिक तो रुकने का नाम नहीं ले रहे थे और देखते ही देखते उनकी तादाद बढ़ना चालू हो जाती है। तब यहाँ पर बाहुबली और भल्लाल देव दोनों ही सोचते हैं कि हमें खुद जंग में उतरकर उन सभी की पेलम पट्टी करनी पड़ेगी। जहाँ एक तरफ़ तो भल्लाल देव एक स्पिनर को लेकर उन सभी के बीच में पहुँच जाता है और हर एक को मारता मारता आगे बढ़ रहा होता है। वहीं पर घोड़े पर बैठकर बाहुबली अपने दोनों भालों से एक एक की चटनी बना रहा होता है। वेल, यहाँ पर काल के की टीम एक चाल खेलती है और गाँव के ही कुछ ही लोगों को बंदी बनाकर इनके राज्य की टीम को रोकने की कोशिश करती है। मगर भल्लाल देव बिना कुछ सोचे समझे कालकेय की सैनिकों को तो काटता ही काटता है, मगर उसमें गाँव के लोग भी मारे जाते हैं। मगर बाहुबली ऐसा नहीं करता, उसके हाथ में बैटमैन जैसी थोड़ी सी छोटी रस्सियाँ थी जिसे वो फेंक कर उन गाँव वालों को नीचे बिठा देता है और उनके सैनिकों को काट कर फेंक देता है। इसी बीच काल के खुद जंग में उतरता है, जहाँ पर उसका सामना करने के लिए बाहुबली आता है। इन दोनों के बीच में बहुत ही खतरनाक फाइट होती है, जहाँ पर खुद बाहुबली अपने हाथ में एक लॉयन फेस लेकर उसे मारने लगता है। वेल, ये सीन मुझे काफ़ी हद तक गॉड ऑफ़ वार गेम के जैसा लगा। आप लोग क्या सोचते हैं मुझे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। बाहुबली उसकी पीट पीट कर हालत पतली कर देता है। उसे अपनी माँ की वो बात याद आती है कि चाहे इसकी आँखें निकल जाए, चाहे इसके हाथ कट जाए, चाहे इसके पैर कट जाए, चाहे तो चील कौवे इसके पेट से इसकी आंतें निकाल कर खा जाए, मगर मुझे ये ज़िंदा चाहिए। और वो खींच कर कालकेय को अपनी माँ शिवगामी के कदमों में लेकर आ रहा होता है, लेकिन तभी इसी बीच भल्लाल देव का एक्सटेंडेड घोटा आकर उसके सर पर लगता है और कालकेय वहीं पर जान से मारा जाता है। वेल, इस जंग के शुरू होने से पहले इन दोनों बेटों के ही बीच में ये शर्त रखी गई थी कि जो भी कालकेय को जान से मारेगा, वही माहिष्मती का होने वाला राजा कहलाएगा, जिसे देव भल्लाल देव का बाप बिजाल देव काफ़ी खुश होता है और उसे फाइनली लगने लगता है कि मुझ अपाहिज का बेटा अब इस माहिष्मती सिंहासन का राजा बनेगा, जहाँ पर अब बाहुबली भी ये कसम खाता है, अमरेंद्र बाहुबली यानी मैं, राजमाता शिवगामी देवी को साक्षी मानकर ये शपथ लेता हूँ कि मुझे अगर प्राण भी त्यागने पड़े तो संकोच नहीं करूँगा और पूरी दिलेरी से अपने राजा का हर काम पूरा करूँगा। लेकिन प्रजा नहीं चाहती थी। प्रजा तो चाहती थी कि बाहुबली माहिष्मती के सिंहासन पर बैठे। तभी वहाँ पर शिवगामी उन सभी के बीच बोल पड़ती है कि भल्लाल देव राजा नहीं बनेगा। राजा बनने का असली हक बाहुबली को है, क्योंकि पहली चीज़ तो उसने किसी मासूम की जान नहीं ली, बल्कि जंग में खुद के खून की बलि दी। गाँव के मासूम लोगों को मरने नहीं दिया, बल्कि उनकी जान बचाई। और यही रीजन है कि मैं माहिष्मती का अगला राजा बाहुबली को चुनती हूँ। ये सुनकर तो पूरी प्रजा खुश हो जाती है, हर किसी में एक उल्लास की लहर दौड़ जाती है। वहीं पर सीन शिफ्ट होता है प्रेजेंट टाइम में, जहाँ पर शिवा कटप्पा से पूछता है कि आखिर बाहुबली है कहाँ पर? तो कटप्पा कहते हैं कि वो तो जान से मारे गए। तो शिवा पूछता है कि आखिर उन्हें जान से मारा किसने? तो कटप्पा कहता है कि उनकी जान और किसी ने नहीं, मेरे इन्हीं निर्दय हाथों ने ली, मैंने ही बाहुबली को जान से मारा। और इसी तगड़े सस्पेंस के साथ में ये शानदार कहानी यहीं पर खत्म होती है। वेल, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसके बाद में मैं इसका नेक्स्ट पार्ट जल्दी आप लोगों के लिए लेकर आऊँगा। सो तब तक के लिए keep watching and stay safe. तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में।